नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, Bihar में भारतीय जनता पार्टी मुश्किल में क्यों फंसी? क्या Nitish Kumar ने BJP को मुश्किल में फंसा दिया? क्या तेजस्वी यादव ने BJP को मुश्किल में फंसा दिया? या BJP अपनी ही करने की वजह से, अपनी ही राजनीतिक रणनीतियों की खामियों की वजह से मुश्किल में फंसी है? आज हालात यह है कि BJP को पांच सीटें Bihar में लोकसभा की मिल जाए तो यह किसी चमत्कार से कम नहीं है। और यह हालात बने क्यों? 2004 में भी भाजपा को Bihar में पांच सीटें मिली थी, लेकिन 2004 वाली परिस्थितियों में यदि Bihar में भाजपा 2024 में दिखाई दे, नरेंद्र मोदी और अमित शाह की चाणक्य नीति के दौर में दिखाई दे, छप्पन इंच के सीने वाले प्रधानमंत्री के दौर में दिखाई दे, और एक ऐसे प्रधानमंत्री के दौर में यदि Bihar में पांच सीटों के हालात की, की नौबत बनती हुई दिखाई दे रही है, जिन प्रधानमंत्री महोदय के कार्यकाल में इस देश ने इतनी तरक्की की कि इस देश की सत्तावन फीसदी आबादी यानी बयासी करोड़ आबादी पांच किलो राशन पर निर्भर हो गई। आश्चर्य होता है कि आखिर Bihar में भारतीय जनता पार्टी का कबाड़ा निकलता हुआ जो दिख रहा है वो क्यों निकल रहा है, क्यों दिख रहा है? दरअसल Bihar में भारतीय जनता पार्टी हमेशा से मत भिन्नता की, नीति भिन्नता की और चेहरे के अभाव की शिकार रही है कि आखिर Bihar में मंडल कार्ड चलाया जाए या Bihar में कमंडल कार्ड चलाया जाए, कौन सा कार्ड Bihar में खेला जाए जिस कार्ड के सहारे Bihar में सियासत हो। कई दांव आजमाए गए Bihar में। आखिरी बार भारतीय जनता पार्टी अपने नेतृत्व में यूं कहें लगभग अकेले चुनाव लड़ी उन्नीस सौ पंचानवे के बाद 2015 में। पंचानवे में उसके पास चेहरा नहीं था, लेकिन तब Bihar झारखंड एक ही राज्य हुआ करते थे। 324 सदस्यों की विधानसभा में केवल 41 सीटें आई। बमुश्किल विपक्ष के नेता का दर्जा भाजपा के नेता यशवंत सिन्हा को मिला था। लेकिन अब 2015 की परिस्थितियों पर गौर करें तो नगरी नगरी द्वारे द्वारे प्रधानमंत्री की सभा हो रही है। Bihar में जाकर Bihar के मुख्यमंत्री के डीएनए पर सवाल उठाए जा रहे हैं। चंदन प्रसाद और भुजंग कुमार जैसी शब्दावलियों का प्रयोग हो रहा है। बावजूद भारतीय जनता पार्टी एक चौथाई सीटों तक नहीं पहुंच पाई। अंततः नीतीश नाम केवलम BJP को जपना पड़ा। क्या कारण है कि Bihar में भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी के दौर में पैर नहीं जमा पाई? और जब नरेंद्र मोदी के दौर में Bihar में भाजपा पैर नहीं जमा पाई तो भला किस दौर में पैर जमा पाएगी? भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की माने, उनके नेताओं की माने तो जिन नरेंद्र मोदी का डंका पूरे विश्व में बजता है, भाजपा नेताओं के शब्दों में पूरे विश्व में जिनका डंका बजता है, उनका डंका Bihar में नहीं बज पाया।
दरअसल BJP पर आप गौर करें तो साफ दिखाई देता है कि Bihar की भारतीय जनता पार्टी को या Bihar के मामले में भारतीय जनता पार्टी को ट्रेन पकड़नी होती है दिल्ली की तो ट्रेन पकड़ लेती है कलकत्ता की। ये एक मुहावरे के मामले के संदर्भ में मैंने कहा कि बजाय दिल्ली की वो कलकत्ता की ट्रेन पकड़ लेती है। तो हालात ये होते हैं कि पटना भी हाथ से फिसल जाता है। आज भारतीय जनता पार्टी 17 सीटों पर लड़ रही है और 17 सीटों पर कंपोजिशन को देखिए, टिकट के कंपोजिशन को देखिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। BJP का आधार वोट क्या रहा है? Bihar में BJP का आधार वोट रहा है अगड़ी जातियों का वोट और वैश्य समाज का वोट, यही BJP का आधार वोट रहा। कुछ अति पिछड़ा और कुछ महादलित जातियों को भी उसके थोड़े से सेक्शन को लाभार्थी चेतना के दायरे में भारतीय जनता पार्टी ने अपने चुनावी हिंदुत्व के साथ खड़ा करने की कोशिश की, लेकिन उसमें कामयाबी मिलती नहीं दिख रही है। 2015 में भी नहीं मिली और 2020 में भी नहीं मिली। 2014 में त्रिकोणात्मक लड़ाई में फायदा मिला और 2020 में Nitish Kumar के साथ होने और बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक के बाद की परिस्थितियों का फायदा मिला। BJP कभी भी Bihar में पॉपुलर मैंडेट प्राप्त करने वाली पार्टी नहीं बन सकी। कारण यही है, आधार वोट कुछ और है और चेहरा थोपा जाता है कुछ और, तो वोट कहां से आएगा? आज राष्ट्रीय जनता दल का आधार वोट ही MY समीकरण है, तो MY समीकरण के दायरे से ही पार्टी का चेहरा आता है। आज Nitish Kumar का आधार वोट ही लवकुश, कुछ अति पिछड़ा, कुछ महादलित है, तो Nitish Kumar का चेहरा भी यानी पार्टी का चेहरा भी उसी समाज से आता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी वोट अगड़ी जातियों का, वोट वैश्य समुदाय का और चेहरा बनेंगे सम्राट चौधरी। और जब सम्राट चौधरी चेहरा बनेंगे तो 17 में से एक कैंडिडेट भी सम्राट चौ-, सम्राट चौधरी के समुदाय के नहीं होंगे। यानी सम्राट चौधरी को स्थापित होने के पहले ही पूरे Bihar में प्रचारित करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने जाने अनजाने में किया कि जो व्यक्ति अपने समाज से एक अदद लोकसभा टिकट किसी को नहीं दिला सकता, भला वो पार्टी क्या खाक नेतृत्व करेगा? भला वो पार्टी का या प्रदेश में मौका मिलने पर प्रदेश का नेतृत्व क्या खाक कर पाएगा? यह हकीकत है। क्या उत्तर प्रदेश में ऐसा BJP कर सकती थी कि ठाकुर समाज से आने वाले, राजपूत समाज से आने वाले योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बना दे और 80 में एक भी टिकट किसी राजपूत को ना दे?
क्या ये BJP यूपी में कर सकती थी? नहीं कर सकती थी। सवाल ही नहीं उठता है कि भारतीय जनता पार्टी ऐसा कर पाए यूपी में। फिर Bihar में चेहरा सम्राट चौधरी, प्रदेश अध्यक्ष, विधानमंडल दल के नेता, सब कुछ सम्राट चौधरी, लेकिन सम्राट चौधरी अपने समुदाय से टिकट नहीं दिला पाए। और वहीं दूसरी तरफ सम्राट चौधरी को चेहरा बनाने से जो BJP का कोर वोटर था, जो अगड़ी जाति और वैश्य का कोर वोटर है, वो भी नाराज हो गया। टिकट तो थोक के मात्रा में दिए गए, अगड़ी जातियों को 17 में से 10 टिकट दिए गए, वैश्यों को केवल एक टिकट दिया गया, 11 टिकट, लेकिन 3 टिकट BJP ने दिए यादव समाज से, जहां लालू यादव के वोट बैंक में डेंट लगा पाना BJP के लिए लगभग असंभव सा काम है। भले ही कुछ सामाजिक परिस्थितियों में इनका कैंडिडेट कभी जीत जाता रहा हो, यादव कैंडिडेट, लेकिन वोट में डेंट लगा देना यह लगभग असंभव सा काम है, नामुमकिन सा काम है। लेकिन जब सम्राट चौधरी की बात की, लवकुश समीकरण में कुश को साधने की, कुशवाहा वोटर्स को साधने की बात की, तो भला जाति जनगणना से BJP ने पीछा क्यों छुड़ाया? क्यों नहीं 2021 की जनगणना हुई? क्यों पूरे देश में जाति जनगणना नहीं हुई? सामान्य जनगणना नहीं हुई तो भला जाति जनगणना क्या खाक होगी? सामान्य जनगणना ही नहीं हुई, अब तक क्यों नहीं हुई? कोरोना महामारी का असर, उसकी दूसरी महालहर को बीते भी 3 साल बीत गए, जनगणना क्यों नहीं हुई? ये सवाल लोग पूछ रहे हैं। और सम्राट चौधरी को चेहरा बनाए जाने से भले ही 10 टिकट BJP ने सवर्णों को दे दिए, अति पिछड़ा राजनीति में घुसने की कोशिश कर रही है, अति पिछड़े से केवल 2 टिकट दिए गए, अररिया और मुजफ्फरपुर, तो भला 17 में 2 टिकट देकर दलित समुदाय को सिर्फ 1 टिकट देकर क्या BJP चुनाव में बाजी मार लेगी? ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल, बहुत बड़ा सवाल यहां खड़ा होता है। वहीं Bihar में BJP के आधार वोटर, जिनकी तादाद तकरीबन 16-17% है, हालांकि उसमें भी एक प्रगतिशील तबका है जो भारतीय जनता पार्टी के चुनावी नैरेटिव से बाहर जाकर वोट करता है, तो वो तबका यानी अगड़ी जातियों के, सवर्णों के का तबका, वैश्यों का तबका, जब इस तबके को 11 टिकट दे दिए गए, 10 सवर्णों को और 1 वैश्यों को, जब टिकट दे दिया गया, उसके बाद टिकट उन्हें बड़ी संख्या में इंडिया गठबंधन से भी मिला। ऐसा नहीं है कि इंडिया गठबंधन ने टिकट नहीं दिए, खुल कर दिया। तो उस परिस्थिति में साफ जाहिर होता है भूमिहारों को कितने टिकट मिले। भूमिहार समाज को Bihar में इंडिया गठबंधन से भी 3 टिकट और एनडीए गठबंधन से भी 3 टिकट। तो भला क्यों भूमिहार समाज एनडीए के खूंटे से बना रहेगा? वो साफ दिखाई दे रहा है कि जहां उसका प्रत्याशी जीतने लायक होगा उनके साथ चला जाएगा।
राजपूतों को ज्यादा टिकट इंडिया गठबंधन इसलिए नहीं दे पाया क्योंकि ज्यादातर राजपूत डोमिनेटेड सीटों पर यदि बक्सर के अपवाद को छोड़ दे तो भारतीय जनता पार्टी टिकट दे चुकी थी। और ये पुरानी स्ट्रेटजी थी कि कुछ चुनिंदा दो तीन सीटों को छोड़कर एक जाति के कैंडिडेट के खिलाफ सेम कास्ट के कैंडिडेट को कॉन्टेस्ट नहीं कराना है। यह पुरानी स्ट्रेटजी इस बार इंडिया अलायंस ने बनाई, जो पिछले चुनाव में जिसका अभाव दिखा था। तो आज की तारीख में साफ दिखाई दे रहा है कि सम्राट चौधरी को चेहरा बनाए जाने के बाद अगड़ी जातियों और वैश्यों को भी लगा कि जब भारतीय जनता पार्टी के सीएम कैंडिडेट भी डोमिनेंट ओबीसी से है, और ध्यान रखिए सिर्फ अगड़ी जातियों और वैश्यों को ही नहीं लगा, ये अति पिछड़े और महादलितों को भी लगा कि जब तीनों पार्टियों के चेहरे, आरजेडी के चेहरे भी उसी त्रिवेणी संघ की जातियों से आते हैं, यादव, कुर्मी, कुशवाहा, जेडीयू का चेहरा भी उसी त्रिवेणी संघ की जातियों से आता है और भाजपा का चेहरा भी उसी त्रिवेणी संघ की जातियों से आता है। यानी यादव, कुर्मी, कुशवाहा में ही इन तीनों पार्टियों को राजनीति करनी है और दूसरी बिरादरी, समाज का दूसरा हिस्सा सिर्फ पीछे पीछे नारा लगाने के लिए है, चाहे वो अगड़ा वर्ग हो, चाहे वो वैश्य वर्ग हो, चाहे वो अति पिछड़ा वर्ग हो, चाहे वो महादलित वर्ग हो। जब उनको नारा ही लगाना है, झंडा ही ढोना है किसी के पीछे, चाहे सम्राट चौधरी के पीछे, चाहे नीतीश कुमार के पीछे, चाहे लालू यादव के पीछे, तेजस्वी यादव के पीछे, जब झंडा ही ढोना है तो सम्राट चौधरी क्यों क्यों दूसरे से बैर मोल कर रखे हो? तो इस तबके ने, जो BJP का कोर वोटर था, सवर्ण तबका और वैश्य तबका, इस तबके ने भी डिसाइड कर लिया है, जो Bihar से खबरें आ रही है उससे साफ दिखाई दे रहा है कि इस तबके ने भी डिसाइड कर लिया है कि अब जहां जिस सीट पर जिस कैंडिडेट के साथ उनका इक्वेशन बनेगा उस कैंडिडेट के साथ वो वोट डालने जाएंगे। अब आप देख सकते हैं हो क्या रहा है। बहुत तरह की सांप्रदायिक बातें कही जाती है। पप्पू यादव की सीट पर देख लीजिए क्या हुआ। और अब सबसे बड़ा लिटमस टेस्ट सिवान की सीट पर हो रहा है। पूर्व सांसद शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहब चुनाव लड़ रही हैं और हिना साहब का सामाजिक समीकरण क्या है? अगड़ी जातियों का वोट और अल्पसंख्यकों का वोट, और ये दोनों वोट चट्टानी एकता के साथ एक साथ क्लब होते हुए दिख रहे हैं। सोचिए, जिस वोट को भारतीय जनता पार्टी अपने चुनावी हिंदुत्व के दायरे पर ले आई थी, वो वोटर उस कैंडिडेट के साथ जाने के लिए तैयार नहीं है जो एक जमाने में जिसके ऊपर आरोप है कि लाल झंडा गाड़कर किसी की जमीन पर कथित रूप से कब्जा करने वाली वाली पार्टी या जो संगठन था, उस संगठन के साथ उसका जुड़ाव रहा था। उनकी पत्नी चुनाव लड़ रही है, रमेश कुशवाहा की पत्नी विजय लक्ष्मी देवी।
तो उस परिवार के साथ क्लब होने की बजाय, उनके साथ जाने की बजाय सिवान का सवर्ण उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है जो उस लाल झंडे की के खिलाफ वहां की अगड़ी जातियों के साथ, वहां के जमींदार वर्ग के साथ, वहां के प्रभुत्व वाले वर्ग के साथ मिलकर उनकी लड़ाई लड़ रहा था, शहाबुद्दीन लड़ रहे थे। तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ा सबूत है इस बात का कि Bihar की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी का ताना बाना बिखर चुका है। भले ही सिवान में BJP नहीं लड़ रही है, लेकिन जहां लड़ रही है गिनती करके देख लीजिए। शुरुआत कहां से करें, पश्चिमी चंपारण एक नंबर सीट भारतीय जनता पार्टी की, और BJP का मुकाबला वहां ब्राह्मण कैंडिडेट जो कांग्रेस पार्टी से है, तो भला क्यों ना वहां पर सवर्ण वोटर जाकर सवर्ण सांसद जिताए, जब उन्हें सम्राट चौधरी और Nitish Kumar और तेजस्वी यादव के साथ ही इन्हीं तीनों के, के लिए झंडा ढोने का काम करना है, तो वहां का सवर्ण वोटर, वहां का अति पिछड़ा वोटर, वहां का महादलित वोटर क्यों ना मदन मोहन तिवारी के साथ जाए? क्यों मोतिहारी में राधा मोहन सिंह के खिलाफ, राधा मोहन सिंह के साथ जब सवर्ण कैंडिडेट होने की वजह से सारे सवर्ण इकट्ठे हो रहे हैं, तो क्यों ना सारी ओबीसी के वोटर किसी भी कम्युनिटी के हों, वो भला क्यों ना चले जाएं ओबीसी से आने वाले Bihar में इंडिया, मोतिहारी में इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार जो राधा मोहन सिंह के खिलाफ लड़ रहे हैं, राजेश कुशवाहा। जब लड़ाई बैकवर्ड बनाम फॉरवर्ड ही वहां हो रही है, तो जैसे बेतिया में सवर्ण यादव और मुस्लिम इकट्ठा होने की संभावना दिख रही है पश्चिमी चंपारण में, वैसे ही पूर्वी चंपारण यानी मोतिहारी में बस गठबंधन बदल रहा है, इकट्ठा होने की प्रक्रिया एक ही है और अल्पसंख्यक यानी मुसलमान वोटर की प्राथमिकताएं दोनों जगह इंडिया गठबंधन के साथ पहले से भी होती है, वो है, उन्हें अगड़े पिछड़े से ज्यादा मतलब नहीं है। ठीक इसी तरीके से शिवहर में लवली आनंद चुनाव लड़ रही है जेडीयू की, वहां BJP नहीं लड़ रही है, लेकिन वैश्य समुदाय का कैंडिडेट आरजेडी ने उतारा है, भला वहां वैश्य समुदाय क्यों ना उनके साथ चला जाए। BJP की दूसरी सीटों को देखिए, मसलन मुजफ्फरपुर की सीट दो निषादों की लड़ाई में सवर्ण वोटर क्या करे, किसके साथ जाए, अजय निषाद के साथ या राजभूषण चौधरी निषाद के साथ? स्वाभाविक है जिस कैंडिडेट के साथ उसके इक्वेशन अच्छे होंगे उसके साथ हो जाएगा। क्योंकि दोनों कैंडिडेट अति पिछड़ी जमात से हैं, तो स्वाभाविक है कि जो उस दायरे के बाहर यानी BJP के कोर वोटर वाले सेक्शन के वोटर होंगे वो अपनी प्राथमिकताएं कैंडिडेट के हिसाब से तय करेंगे, ना कि पार्टी के हिसाब से। इसी तरह आगे कितनी सीटों का जिक्र करें, छपरा की सीट देखिए, रोहिणी आचार्य बनाम राजीव प्रताप रूडी की लड़ाई, और उस लड़ाई में भी आप देख सकते हैं कि अगड़ा बनाम पिछड़ा की लाइन खींची हुई है। ठीक इसी तरीके से पटना की शहर की सीट पर, जिसे BJP के लिए अपेक्षाकृत मजबूत सीट माना जाता है, वहां पर भी कुशवाहा समाज से आने वाले मीरा कुमार के बेटे अंशुल अभिजीत और रविशंकर प्रसाद में अगड़ा बनाम पिछड़ा की लाइन खींच जाए, कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। आश्चर्य तो आर के सिंह की सीट पर भी नहीं होना चाहिए। आश्चर्य तो ब्राह्मण बनाम ठाकुर की ट्रेडिशनल चुनावी लड़ाई जो यूपी बॉर्डर पर हो रही है बक्सर में, वहां भी भारतीय जनता पार्टी के दूसरे कोर वोटर्स के सामने एक विकल्पहीनता की स्थिति है कि जाएं तो कहां जाएं कहां। एक स्थानीय, दूसरा BJP ने गोपालगंज से कैंडिडेट उठा करके दे दिया। अब सवाल यह उठता है कि भारतीय जनता पार्टी कहां कहां देखे। गिरिराज सिंह के यहां भी वही स्थिति है, नित्यानंद राय के यहां तो उस सीट पर उजियारपुर की बात करें तो यादव बनाम कुशवाहा की सीधी लड़ाई में उस परिस्थिति में क्या सम्राट चौधरी के चेहरे को देख करके BJP का कोर वोटर वोट देगा या नीतीश कुमार या तेजस्वी यादव के चेहरे को देख करके वोट देगा? स्वाभाविक है कि परिस्थितियों को देखकर वोट देगा। कमोबेश यही काम दरभंगा में होने जा रहा है। यही स्थिति अली अशरफ फातमी बनाम अशोक यादव की लड़ाई में मधुबनी में दिखाई दे रही है। तो इस तरह से जो भी आप भारतीय जनता पार्टी की सीटों पर देख रहे हैं, नवादा में और औरंगाबाद में जो आपने देखा है वो ट्रेलर था और Bihar की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी मतिभ्रम के शिकार जो दिखाई दे रही है कि आखिर कौन सा रास्ता पकड़े, कमंडल का रास्ता या मंडल का रास्ता। इस रास्ते पर चलने में BJP को जो दुश्वारियां पेश आ रही है, मंडल का रास्ता पकड़ने की सीधी गुंजाइश उनके पास है नहीं, क्योंकि Bihar में मंडल का रास्ता पकड़ा तो उत्तर प्रदेश में क्या होगा, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में क्या होगा, राजस्थान में क्या होगा, फिर वहां की कास्ट कॉन्शसनेस को, जातीय चेतना को कैसे दबाएंगे कि Bihar में एक दूसरा रास्ता और दूसरे राज्यों में, तो Bihar में मंडल और दूसरे में कमंडल, वो कर नहीं सकते। कमंडल का रास्ता जो पकड़ा था, उस कमंडल के रास्ते पर कभी भारतीय जनता पार्टी ईमानदारी से चलती दिखाई नहीं दी। तो सवाल ये उठता है कि आज की तारीख में जब एनडीए का वोटर ही अंदर खाने बिखरा हुआ है, कोई 2020 के चिराग मॉडल का राजनीतिक बदला ले रहा है, तो कोई नीतीश कुमार को निपटाने के लिए इसे आखिरी मौके के तौर पर देख रहा है, राजनीतिक तौर पर नीतीश कुमार को निपटाने के लिए इसे अंतिम मौके पर देख रहा है कि अभी नहीं तो कभी नहीं। तो कोई चिराग पासवान को आगे बढ़ाने के लिए या किसी और को आगे बढ़ाने के लिए भाजपा और जदयू दोनों की एस्टेब्लिश हो चुकी, स्थापित हो चुकी नेतृत्व हो चुके नेतृत्व को नीचा दिखाने के लिए अपनी राजनीति ऊपर करना चाहता है। लेकिन सवाल घूम फिर कर वहीं आ जाता है कि आखिर भीतरघात जेडीयू के लोग अगर करें, भीतरघात BJP के लोग अगर करें, भीतरघात चिराग पासवान की पार्टी के लोग अगर करें, कहीं से कोई भी करे, दो सौ बहत्तर का आंकड़ा ना तो नीतीश कुमार को चाहिए ना चिराग पासवान को चाहिए। दो सौ बहत्तर का आंकड़ा संसद में नरेंद्र मोदी को चाहिए, अन्यथा नरेंद्र मोदी को विपक्षी बेंचों पर बैठना पड़ेगा। प्रधानमंत्री की जगह नेता विपक्ष, विपक्ष के नेता नरेंद्र मोदी ये कहे जाएंगे। तो इस परिस्थितियों में भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से Bihar में बिखरी हुई दिखाई दे रही है, स्ट्रेटेजिक तौर पर, कैडर के तौर पर, कैंडिडेट सिलेक्शन के फॉर्मूले के तौर पर और सहयोगी दलों के साथ एडजस्टमेंट के तौर पर, हर तरह से जो बिखरी हुई दिखाई दे रही है, यहां तक कि संघ और BJP का भी आपसी कोऑर्डिनेशन बहुत साफ-साफ दिख नहीं रहा है। तो उस परिस्थिति में पांच सीटें भी भारतीय जनता पार्टी Bihar में लेकर के आ जाए तो ये किसी चमत्कार को नमस्कार करने जैसा होगा। तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन जो Bihar में भाजपा दिखाई दे रही है, न तो उसका इलाज नरेंद्र मोदी के पास है, न उसका इलाज अमित शाह के पास है और न ही उसका इलाज नीतीश कुमार के पास है। और इलाज ढूंढने में जब दो, दो फेज का इलेक्शन निकल गया तो बचे हुए पांच फेज में पता नहीं कौन सा चुनावी इंजेक्शन दिया जाएगा, इसको लेकर भी अभी से लोगों में भ्रम की स्थिति है। तो देखते रहिए, Bihar की ताजा तरीन खबरें न्यूज लॉन्चर पर आपको मिलती रहेंगी और सबसे दिलचस्प चुनावी लड़ाइयों की खबरें भी आपको Bihar ही नहीं बल्कि पूरे देश की आपको यहां मिलती रहेंगी। आज के लिए इतना ही, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।